हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं the most important acidic strength order in organic chemistry, जो हर एग्जाम में आपको एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करने के लिए ज़रूर आना चाहिए। तो चलिए इस बारे में जानते हैं। तो देखिए, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड्स जो होते हैं वो होते हैं सल्फोनिक एसिड। सल्फोनिक एसिड के बाद होते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड, उसके बाद होता है कार्बोनिक एसिड, उसके बाद होता है फिनॉल्स, उसके बाद अल्कोहल और उसके बाद एल्काइंस। एल्काइंस भी कौन से वाले? Terminal alkynes. देखिए, कंपाउंड्स इनके अलावा भी होते हैं, पर ये आपको जानना सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड रहता है। अगर हम सल्फोनिक एसिड्स की बात करें तो सल्फोनिक एसिड्स जो होते हैं इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा होने की वजह आप समझ सकते हो कि जब इनका H plus remove होता है तो H plus के रिमूव होने के बाद इनका जो कॉन्जुगेट बेस बनता है वो बहुत अच्छे से रेजोनेंस करके तीन ऑक्सीजन एटम्स के पास नेगेटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है, इसलिए इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ मैक्सिमम होती है। अगर हम कार्बोक्सिलिक एसिड की बात करें तो उसमें जब H plus release होता है तो H plus release होने के बाद यहाँ पे O पे नेगेटिव आता है और ये दो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है। नोटिस कीजिए, सल्फोनिक एसिड में तीन ऑक्सीजन पे डिस्ट्रीब्यूट हुआ था। इसके बाद अगर हम कार्बोनिक एसिड की बात करें, that is H two C O three की बात करें, तो यहाँ पे जब हम H plus को निकालेंगे तो H plus के निकालने के बाद यहाँ रेजोनेंस होने के बाद दो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आएगा, लेकिन ये जो OH ग्रुप है इस O के इलेक्ट्रॉन देने की वजह से क्या होगा, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज डीस्टेबलाइज हो जाएगा। तो OH के इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग इफेक्ट की वजह से नेगेटिव चार्ज थोड़ा डीस्टेबलाइज हुआ, इसलिए ये कार्बोक्सिलिक एसिड से वीक एसिड है। फिनॉल्स की अगर हम बात करें तो फिनॉल में जब H release होता है तो H release होने के बाद रेजोनेंस की क्वांटिटी तो बहुत अच्छी होती है, लेकिन क्वालिटी बिल्कुल बर्बाद होती है, क्योंकि रेजोनेंस करते हुए नेगेटिव चार्ज कार्बन एटम्स पे आता है, जिससे नेगेटिव चार्ज उतना स्टेबलाइज नहीं हो पाता है। उसके बाद अगर हम अल्कोहल की बात करें तो अल्कोहल में रेजोनेंस नहीं होगा, ओपन नेगेटिव होगा, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी अच्छी खासी होती है, इसलिए नेगेटिव चार्ज ठीक ठाक स्टेबल रहेगा। उसके बाद हम टर्मिनल एल्काइन की अगर बात करें तो ऐसे केस में ये जो कार्बन होता है sp hybridised, इससे H जुड़े होने के कारण इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ एवरेज होती है। जब यहाँ से H निकलता है तो इस वाले कार्बन पे नेगेटिव आता है, और ये जो कार्बन होता है, जैसे कि आपने जाना sp hybridise है तो इसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी अच्छी होती है, लेकिन ऑक्सीजन से रिलेटिवली लेस रहती है। जैसे O की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी 3.5 है तो इस कार्बन की अप्रॉक्सीमेटली 3.3 के आसपास होती है। तो ये ऑर्डर आपको ज़रूर याद रहना चाहिए कि अल्कोहल्स सबसे एसिडिक रहते हैं, इसमें सल्फोनिक एसिड सबसे वीक एसिड कौन सा रहता है, एल्काइन, इनसे भी वीक एसिड होते हैं, लेकिन एसिडिक की शुरुआत अगर बात करें तो टर्मिनल एल्काइन से शुरुआत होती है और फाइनली सल्फोनिक एसिड तक हम लोग जाते हैं। ठीक है, इनकी पीके वैल्यूज़ का भी एवरेज आपको आइडिया होना चाहिए। जैसे एल्काइन का पीके वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 25 के आसपास रहता है, अल्कोहल इन जनरल 18 से 20-22 तक रहते हैं। There are certain alcohols having PK of 15 as well, 15.7 as well, पर उनकी बात हम नहीं कर रहे। फिनॉल की जो पीके है वो 10 है। इसमें NO2 लगाने से इनका पीके वैल्यू ड्रास्टिकली कम हो जाता है, पर हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। कार्बोनिक एसिड इज 6.3, उसके अलावा यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड इज अराउंड 4, 4 से ज़्यादा भी होता है, कम भी होता है, पर 4 के आसपास रहता है। सल्फोनिक एसिड्स में तो पीके वैल्यू नेगेटिव में चला जाता है। तो ये ऑर्डर आपको ज़रूर ध्यान में रहना चाहिए, so that you will be able to solve most of the questions of acidic strength in organic chemistry. Okay guys, wish you all the best, bye bye.